Hello friend, welcome back to my YouTube channel. आज हम आपके लिए लेकर आए हैं न्यू डिज़ाइन top. तो जो ये कपड़ा लिया है हमने डेढ़ मीटर है और इसकी जो बाजू है वो पप्स वाली हैं। तो यहाँ पर देखिए, सबसे पहले हमें कपड़े को इस तरीके से डबल लेयर करके रखना है। इसमें से हमें अपनी मेज़रमेंट के हिसाब से बैक पीस निकालना है। तो यहाँ से लंबाई नाप लेंगे। जो हम अपना top तैयार लंबाई रखेंगे वो इसका 25 इंच रखेंगे, ठीक है। और इसमें हमें दो इंच कपड़ा एक्स्ट्रा लेना है जो नीचे से फोल्ड होगा और ऊपर सिलाई में जाएगा। तो यहाँ पर हमने 27 इंच कपड़ा लिया है, ठीक है। इसे सीधा मार्क करके यहाँ से अलग करना है। तो इसे यहाँ से अलग कर लेंगे और इसमें से हमें बैक पीस निकालना है, ठीक है। तो सबसे पहले हमें बैक पीस की कटिंग करनी है। तो अब इसे इस तरीके से कम करेंगे क्योंकि इसकी चौड़ाई ज़्यादा है, अर्ज की तरफ से एक बार फोल्ड था। तो यहाँ पर आप जितना भी आपका मेजरमेंट है उस हिसाब से रखें। हमने इसे 11 इंच रखा है, ठीक है। और इस एक्स्ट्रा कपड़े को भी कट करना है। तो इस एक्स्ट्रा कपड़े को भी हमने निकाल दिया है। अब इसमें हमें मार्क डालना है। तो सबसे पहले हमें तीरा का नाप लेना है। तो जो भी आपका तीरा है उसका हाफ लें। हमारा तीरा है बारह इंच, तो इसका हाफ आएगा छह इंच और छह इंच में हमें एक इंच सिलाई के लिए लेना है। तो यहाँ पर हम लेंगे सात इंच, ठीक है। एक मार्क हमने छह इंच पे किया है, एक सात इंच पे। अब जितना हमने तीरा लिया है उतने ही हमें आर्म होल्स लेने हैं, ठीक है। तो हमारा छह इंच है तो हमने छह इंच पर लिया है इस तरीके से। और इसमें हमें कर्व डालना है क्योंकि ये बैक पीस है। तो यहाँ पर हमें डेढ़ इंच पे कर्व डालना है। अब हमें इसे का नेक का नाप लेना है। तो नीचे की तरफ जो गहराई रखेंगे वो हम ढाई इंच रखेंगे और अंदर की तरफ जो रखेंगे चौड़ाई वो हम तीन इंच रखेंगे, ठीक है। इसे इस तरीके से इससे मिला देना है और इसमें भी राउंड शेप डाल लेनी है। हाफ इंच नेक की तरफ से आर्म होल्स की तरफ मिलाएंगे। तो नेक्स्ट की तरफ से हमने नहीं कर्व किया है, आर्म होल्स की तरफ मिलाया है। तो यहाँ पर अपनी चौड़ाई का फोर्थ भाग लेंगे, जो भी आपकी चौड़ाई का फोर्थ भाग है वो लें। तो यहाँ पर हमने लिया है साढ़े आठ इंच और इसमें दो इंच लिए हमने लूजिंग, ठीक है। अब यहाँ से छह इंच पे मार्क करेंगे। तो यहाँ से जो आपकी कमर है उसका नाप लें। यहाँ पर हमने लिया है साढ़े सात इंच और इसमें यहाँ पर लिया है साढ़े आठ इंच।
इस तरीके से इसे मिला देना है। तो ये एक्स्ट्रा होगा और यहाँ पर हमारी फिटिंग की सिलाई आएगी, ठीक है? नीचे से हमें कपड़े को कट नहीं करना है। अब जिस तरीके से मार्क डाला है, उसी तरीके से हमें इसे कट कर लेना है। तो यहाँ से इसे इसे ही कट कर लेंगे। तो यहाँ पर देखिए, ये हमारे बैक पीस की कटिंग हो चुकी है। तो इसी तरीके से हमने जैसे फ्रंट पीस के लिए भी कपड़े को रख लिया, जैसे बैक पीस के लिए रखा था, और अब इसके ऊपर हमें बैक पीस को रखना है। तो यहाँ पर हमें पाँच इंच कपड़ा एक्स्ट्रा लेना है, फाइव इंच, ठीक है? इस तरीके से यहाँ पर देखिए पाँच इंच कपड़ा इधर की साइड एक्स्ट्रा लेना है, बंद की साइड लेना है। इस तरीके से मार्क डाल लेंगे और इस मार्क के ऊपर इसे बिल्कुल सीधा रखेंगे कपड़े को इस तरीके से, ठीक है? अब इसकी जो बाहर की कटिंग होगी वो तो सेम होगी और इसकी नेक की कटिंग थोड़ी सी बड़ी होगी। इस तरीके से मार्क डाल लेंगे। बाहर की साइड से बिल्कुल बराबर कटिंग होगी इसकी। आर्म होल्स की गहराई थोड़ी सी एक्स्ट्रा कट होगी। तो यहाँ से इसी तरीके से इसे कट करना है। यहाँ से भी कट कर लेंगे। तो यहाँ से इसे हमने कट कर लिया है और इसके बैक पीस को हटा दिया है और इसके गला थोड़ा सा गहरा कर लेंगे एक इंच, ठीक है, इस तरीके से। और इसके आर्म होल्स में भी गहराई देंगे। हाफ़ इंच की इसमें हमने गहराई दी है। तो ये इसकी कटिंग हो गई है, ठीक है। अब बीच सेंटर में एक कट लगा लेंगे इस तरीके से। अब इसे खोल के रखेंगे। तो इसमें देखिए बिल्कुल बीच सेंटर में प्लेट आनी है। तो इसमें हम चार प्लेट डालेंगे इस तरीके से, पिनअप कर लेंगे और इस तरीके से इस तरह से दोनों प्लेटों का जो डायरेक्शन है वो हमने बिल्कुल बराबर किया है। तो यहाँ पर भी हमें पिनअप कर लेना है। दोनों तरफ़ से हमें एक एक प्लेट और लेनी है। इधर से भी ले लेंगे, ठीक है।
तो यहाँ पर जो इसके बैक पीस का जो निकला है पैटर्न, उसे नाप लेंगे। ऊपर से हमें इतना रखना है, ठीक है? ये बैक पीस से निकला था। इससे छोटा ना हो जाए, इसकी जो चौड़ाई है इसके बराबर होनी चाहिए, ठीक है? तो अब यहाँ पर हमें बाजू कट करनी है, ठीक है? यहाँ पर कपड़े को हमने फोल्ड लेयर कर लिया है, ये बंद की साइड है। और जितनी भी आपको बाजू की लंबाई चाहिए उस हिसाब से लें। हमें नीचे की तरफ़ चार इंच की इसमें पाँच इंच की पट्टी लगानी है, तो हमने पाँच इंच कपड़ा के लिए इंच टेप को नीचे की तरफ़ किया है। और ये जो बाजू है ये तेरह इंच कपड़ा है हमारा, ठीक है? इसके बैक पीस के इस तरीके से आर्म होल से नाप सकते हैं, ठीक है, इसकी चौड़ाई को। तो यहाँ पर देखिए पाँच इंच हमारा नीचे की तरफ़ रहेगा और यहाँ पर हमें पाँच इंच और लेना है, क्योंकि यहाँ पर दस इंच पर हमें बाजू बनानी है। तो इस तरीके से मार्क डाल लेना है। अब यहाँ से हमें कर्व डालना है, जैसे हम नॉर्मली बाजू में डालते हैं। तो ये हमने ढाई इंच पर डाला है, ठीक है। और यहाँ से अपनी बॉटम का मार्क लें, हमारा सिक्स इंच है रेडी, तो यहाँ पर हम सेवन एंड हाफ़ इंच लेंगे, यानी साढ़े सात इंच, और इस मार्क को इससे मिला देंगे, ठीक है। अब हमें इसे ऊपर की तरफ़ मार्क करना है, तो यहाँ से बिल्कुल इस तरीके से इस तो ऐसे मिलाना है, ठीक है। इस तरीके से नोक बना के मिलाना है और इसे कट करना है। यहाँ पर बाजू के बीच सेंटर में कट लगा देना है, जिससे हमें पता रहे प्लेट डालते समय, इस तरीके से, ठीक है। अब यहाँ पर हमने देखिए इस तरीके से डबल लेयर में पट्टी ली है, तो ये हमने साढ़े पाँच इंच की ली है, ठीक है। पाँच इंच हमारा तैयार होगा, तो यहाँ पर साढ़े पाँच इंच की ये पट्टी ली है, हाफ़ इंच हमारा सिलाई में फोल्ड होगा। तो यहाँ पर ये इसमें जॉइंट होगी इस तरीके से, ठीक है। तो इससे बाजू की लंबाई बढ़ जाएगी, ठीक है। तो अब इसे इस तरीके से खोल के रखेंगे और ये देखिए इस तरीके से इसकी प्लेटें आएँगी यहाँ पर, वो सिलते समय बता देंगे। तो इसमें से हमें और एक की पट्टी कट करनी है नेक के लिए, जो हम piping रखेंगे।
तो यहाँ पर हमने पट्टी कट कर ली है और इस top की पूरी कटिंग हो चुकी है। तो चलिए इसको सिलते हैं। तो सबसे पहले जो हमने पिनअप किया हुआ है, इसके ऊपर सिलाई लगा लेनी है। पिन को निकालना है, इससे पहले हम इसमें सिलाई लगा देंगे और पिन को निकाल देंगे। ठीक है, अब इसके बैक पीस को इसके ऊपर रखना है। तो दोनों की सीधी साइड अंदर की तरफ़ है और तीरा को जॉइंट करना है। तीरा के ऊपर हमें डबल सिलाई लगानी है और जिस तरीके से हमने इधर की साइड से जॉइंट किया है, ऐसे ही हमें इधर से भी जॉइंट कर लेना है। तो यहाँ पर दोनों तरफ़ से हमने इसे जॉइंट कर लिया है। अब इसमें हमें piping लगानी है। तो ये जो piping हमने कट की थी और इनमें पट्टी से जॉइंट कर लेना है। ये यहाँ पर जॉइंट हो गई है और top पीस को हमने उल्टा रखा हुआ है और इस पट्टी को इसके ऊपर इस तरीके से ऊपर की साइड हमारी उल्टी है। तो इसमें हमें हाफ़ इंच की दूरी पर सिलाई लगानी है। ज़्यादा कपड़ा नहीं दबाना है और इतना कम भी नहीं दबाना है कि सिलाई निकल जाए, ठीक है? बिल्कुल जितना शुरुआत में कपड़ा दबाया है, लास्ट तक उतना ही रखना है। और इस पर इसी तरीके से पूरे में राउंड सिलाई लगा लेंगे। अगर आपको हमारे वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर करें और सब्सक्राइब करने के बाद नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर दबाएँ ताकि हर वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलती रहे। जिन्होंने हमारे चैनल को पहले से ही सब्सक्राइब कर रखा है, उनके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। तो यहाँ पर पूरे में इसी तरीके से सिलाई लगा ली है। तो यहाँ से इसे जॉइंट कर लेंगे और एक्स्ट्रा piping को कट कर देंगे। अब यहाँ पर देखिए इस तरीके से सीधा रखा है, पहला फोल्ड हाफ़ इंच पे, दूसरा भी हाफ़ इंच पे है। और जो इसकी सिलाई आई हुई है, इसे अंदर की तरफ़ करते हुए पूरे नेक के ऊपर इसी तरीके से सिलाई लगानी है। कपड़े को खींचना नहीं है किसी को भी, हल्के हाथ से इसी तरीके से पूरे में सिलाई लगा लेंगे। तो यहाँ पर पूरे में हमने सिलाई लगा ली है। तो देखिए इस तरीके से piping लग के आई है। बाजू को हमें जॉइंट करना है। तो जो हमने कपड़ा लिया था उसे खोल के रखा हुआ है और इसके ऊपर बाजू को। तो सीधी सिलाई लगा लेंगे।
अब इस तरीके से इसे पलट के तो हाफ़ इंच फोल्ड करेंगे और इसे इस तरीके से सिलाई को दबा देंगे। इसमें भी हमें सीधी सिलाई लगानी है। आप चाहे तो इसके ऊपर कोई लेस वगैरह लगा सकती हैं, लेकिन ये खाली सिलाई भी अच्छी लगती है। इसी तरीके से हमें दूसरी वाली बाजू को भी कंप्लीट करना है, जैसे हमने इसे किया है। तो ये यहाँ पर जॉइंट हो चुकी है। अब देखिए यहाँ पर हमें बीच सेंटर में एक मार्क करना है, जहाँ पर हमारी सिलाई आई हुई है, और इससे ढाई इंच इधर को और ढाई इधर को लेना है, ठीक है? पाँच इंच में हमारी प्लेटें आएँगी। अब हमें बाजू को नापना है। तो इस तरीके से रख के यहाँ पर बाजू को और जहाँ पर हमने मार्क किया है पिनअप कर देंगे। और अब दूसरी साइड से भी ऐसे ही नाप लेंगे और इसे पिनअप कर देंगे। तो ये पिन अब हमें खाली कपड़े में, जो बाजू का कपड़ा है, इसमें रखनी है। दूसरी साइड भी यहाँ से इसे निकाल लेंगे और इसी बाजू के कपड़े में रखेंगे ताकि हमें पता रहे कि इतने कपड़े की प्लेटें आनी है, ठीक है? अब यहाँ पर बीच सेंटर से हमें शुरुआत करनी है। इसकी जो सिलाई है बीच सेंटर से करेंगे और इसमें प्लेट लगाएँगे। तो प्लेट का डायरेक्शन हमने बाहर की साइड किया हुआ है और इसमें तीन से चार प्लेट जो भी आए उस मार्क तक ही लगानी है और जो बाजू में हमने पिनअप किया हुआ है वहीं तक लगानी है। और इसकी प्लेटें कई तरीके से लगती हैं, वो भी हम आपको बताएँगे कि कौन कौन से तरीके से लगती हैं, ठीक है? तो पिन को निकाल देंगे और इसे प्लेट को अच्छे से सेट कर लेंगे और इसमें इसी तरीके से सिलाई लगा देंगे। तो इधर की साइड से लगा ली है और अब इधर की साइड से भी बाजू को ज्वाइंट करना है। तो जैसे हमने इधर इसमें प्लेट लगाई है, इसी तरीके से हमें जहाँ तक इसमें पिन है वहाँ तक प्लेटें लगानी है। और सेम तरीके से हमें दूसरी वाली बाजू को लगाना है और इसके ऊपर डबल सिलाई लगानी है। तो प्लेटें यहाँ पर लग चुकी हैं, अब इसमें सीधी सिलाई लगा लेंगे।
तो ये देखिए कितने अच्छे से ये बाजू लग के आई है। सेम तरीके से दूसरी वाली बाजू लगानी है। ठीक है, यहाँ पर भी। तो देखिए हमें दोनों बाजू हमने लगा ली है इसमें और अब इसे हमें फिटिंग करना है। तो इस तरीके से सीधी साइड अंदर की तरफ़ है और पूरे में बॉटम तक दोनों तरफ़ सिलाई लगा लेनी है। तो ये जिस बाजू के बॉटम पे सिलाई लगाई है, आप अपने फिटिंग के हिसाब से लगाएँ। और ये इसी तरीके से नीचे बॉटम तक पूरे में सिलाई लगा लेंगे। इसी तरीके से हमें दूसरी तरफ़ भी सिलाई लगा लेनी है। तो यहाँ पर दोनों तरफ़ हमने सिलाई लगा ली है। आपको इसको सीधा करना है और इसका बॉटम को फोल्ड करना है। तो पहला फोल्ड हाफ़ इंच पे लिया है, दूसरा भी हमने हाफ़ इंच पे लिया है। आप चाहे तो इसमें लास्टिक लगा सकते हैं नीचे या फिर इसे ऐसे ही भी फोल्ड कर सकते हैं। तो ये देखिए पूरा top हमारा बन के रेडी है, किस तरीके से बनाया है। बहुत ही अच्छा इसका लुक आया है। आखिर तक वीडियो देखने के लिए थैंक यू.